और बहुत सारे लोगों के बीच उसका फीता काटकर शिलान्यास कर दिया गया है। लेकिन क्या इसी प्रकार से जो है इस पर कार्य आगे जो है कचरा से कहीं ना कहीं हमारे किसान भाइयों को जो है फायदा पहुंचेगा।
चलता रहेगा।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
वाह वाह, बड़ी सुंदर बात है बिहार में अब उस कचरा का कहीं ना कहीं इस्तेमाल अच्छे तरीके से होगा और उसका लाभ कहीं ना कहीं किसान भाइयों
ये।
जी बिल्कुल।
मित्रों, किसी ने कहा है एक कदम स्वच्छता की ओर। जी बिल्कुल, अ, अभी मैं मौजूद हूँ सिकटी प्रखंड के यह मजरक पंचायत है। आपको बता दूं मेरे पीछे एक भवन दिख रहा होगा। अ, मैं बता दूं महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना द्वारा निर्मित लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान, यानी कि बिहार के यशस्वी मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी ने एक जो है पैगाम जारी किया है, फरमान जारी किया है कि जो है अब हमारा बिहार जो है राज्य, जो बिहार राज्य है वो कहीं ना कहीं अब स्वच्छ और स्वच्छता की ओर अग्रसर होता दिख रहा है। इसी का प्रमाण और इसी का जाता जी, जी, जीता जागता यह सबूत मैं आपको दिखाने के लिए मजरक पंचायत के मुखिया माननीय श्री रमेश यादव जी के पंचायत में हम लोग इस वक्त उपस्थित हो चुके हैं और मेरे सामने कचरा प्रबंधन जो होता है उसके तहत जो है एक भवन का निर्माण किया गया है। आप देख सकते हैं मेरे पीछे बहुत सारे लोग हैं और खुद स्वयं मुखिया जी मेरे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं। उनसे हम आज बात करेंगे कि क्या जो नीतीश कुमार जी ने जो अभी वर्तमान समय में बिहार राज्य के मुख्यमंत्री हैं, उनके द्वारा जो अभियान जारी किया गया है, बहुत सारे लोगों के बीच उसका फीता काटकर शिलान्यास कर दिया गया है, लेकिन क्या इसी प्रकार से जो है इस पर कार्य आगे जो है चलता रहेगा या कहीं ना कहीं इस पर ढिलाई भी होगी? आज बहुत सारे सवाल भी होंगे मुखिया जी से, तो मेरे साथ मुखिया जी मौजूद हैं। बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन आपका।
सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।
अरे मुखिया जी, देख रहे हैं बड़ा गुब्बारा सब लेकर के जो है सजावट वगैरह हुआ है, मतलब जो है भवन का, क्या कारण है?
जी आज बिहार दिवस के शुभ अवसर पर जो है माननीय प्रखंड विकास पदाधिकारी के द्वारा जो है इसका उद्घाटन किया गया।
जी।
आ, जो पंचायत में हमारे तैंतीस कर्मी का नियुक्त किया गया है। चौदह वार्ड में चौदह ठेला रिक्शा, उसके बाद एक उस जगह से लाने के लिए एक ई रिक्शा, उसमें एक ड्राइवर, एक उप ड्राइवर का नियुक्त किया गया है। जो कचरा प्रबंधन में भी दो कर्मी का नियुक्त किया गया है, जो यहाँ पर छटाई वगैरह करेगा। कुछ सामान जो बिक्री के लायक होगा उसको बिक्री किया जाएगा और कुछ सामान जो है जैसे जैविक खाद में हम लोग उसको कन्वर्ट करवाएंगे उसका और भी प्रोजेक्ट आगे है।
अच्छा, कहीं ना कहीं अब कचरा से कहीं ना कहीं हमारे किसान भाइयों को जो है फायदा पहुंचेगा।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
वाह वाह, बड़ी सुंदर बात है ये कि जिस कचरा को हम और आप जो है गलियों में फेंक कर कहीं ना कहीं हमारे समाज को गंदा करने का कार्य करते थे, अब जो है बदलते बिहार में, आधुनिक बिहार में अब उस कचरा का कहीं ना कहीं इस्तेमाल अच्छे तरीके से होगा और उसका लाभ कहीं ना कहीं किसान भाइयों को मिलेगा।
जी बिल्कुल बिल्कुल। जैसे कि जैसे कि कचरा को आदमी कचरा समझ करके उसको फेंक दिया जाता है, लेकिन मेरा मानना है और माननीय मुख्यमंत्री जी का भी मानना है कि जो कचरा उपयोग में लाया जा सकता है उसको उपयोग में ला करके पंचायत को समृद्ध करें और जो केमिकल खाद से हम लोग को जो नुकसान हो रहा है उससे हम लोग बचाव करें।
अच्छा। जी। जी। अब बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों। और मैं आपको बता दूं कि आज बिहार दिवस है, इसी के शुभ अवसर पर जो है मुखिया जी ने इसका शिलान्यास किया।
जी हाँ बिल्कुल।
अच्छा, प्रत्येक भारतवासी सहित अपने जो है सिकटी प्रखंड के तमाम वासियों और अपने पंचायत वासियों को बिहार दिवस की क्या आप जो है शुभकामनाएं देंगे?
जी सब सभी पंचायत वासियों को साथ साथ प्रखंड के हम मुखिया संघ के अध्यक्ष भी हैं, इसके लिए सभी प्रखंड वासियों को भी बिहार दिवस के शुभ अवसर पर हम हार्दिक शुभकामनाएं देते हैं कि कचरा को डस्टबिन में डालें और पंचायत को प्रखंड को स्वच्छ बनावें।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं जब हम सब मिल करके कदम से कदम मिला करके जब हम सब कचरा को जो है उसके ठिकाने लगाएंगे तो कहीं ना कहीं हमारा समाज में जो है एक अच्छा मैसेज और एक अच्छा पैगाम जाएगा। जब एक अच्छा मैसेज और पैगाम जाएगा तो कहीं ना कहीं हमारा समाज जो है कहीं ना कहीं अच्छाई की ओर अग्रसर होगा और एक अच्छे समाज का कहीं ना कहीं निर्माण होगा। क्या मुखिया जी?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, शुभकामनाएं वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद।